तो भाई आज का ये वीडियो किसी डिज़ाइन पे नहीं होने वाला है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जब आप movie poster बनाते हो या सॉन्ग पोस्टर बनाते हो तो इमेज को रिटच करना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, खासकर स्किन को रिटच करना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। तो उस प्रोसेस में हम क्या करते हैं, कभी-कभी बहुत ज़्यादा स्मूथ कर देते हैं जो कि देखने में बहुत बेकार लगता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही सिंपल वे में बताऊंगा कि जब आप स्किन रिटच करते हो तो किस तरीके से करो ताकि डिटेल भी रहे और एक स्मूथनेस भी पिक्चर में आए। और ये बहुत छोटा सा वीडियो होने वाला है लेकिन बहुत ही यूजफुल होने वाला है, ठीक है। ये यहाँ पे बेसिकली मेरे पास में ये इमेज है और इसको जस्ट मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। ये अपने पास में इमेज है और इसी को हम रिटच करने वाले हैं। ये डायरेक्ट कैमरा से निकला हुआ इमेज है, आप देख सकते हो कि डायरेक्ट कैमरा से निकला हुआ यहाँ पे इमेज है, ठीक है। ये बहुत सारी इमेज है, उसमें से मैंने एक इमेज यहाँ पे पिक किया है, ठीक। अब मुझे इसको स्किन को रिटच करना है तो आप अपने हिसाब से इसको फ़ोटो को सबसे पहले फिक्स कर लो कि आपको किस पोजीशन में आपको फ़ोटो चाहिए। मुझे लगता है इस पोजीशन में मेरा फ़ोटो यहाँ पे ठीक है, वो टोटली आपके इमेज के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो स्किन के अंदर मेनली टू डिटेल्स यहाँ पे हमें देखने हैं। फर्स्ट जो यहाँ पे सॉफ्ट डिटेल है और सेकंड जो इसका टेक्सचर है, टेक्सचर मतलब हार्ड डिटेल है, ठीक है। तो दोनों को अलग अलग करना है, सॉफ्ट को अलग करना है, हार्ड को अलग करना है। कैसे, वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले इस इमेज का नाम रख देते हैं, मान लो मेन इमेज, ठीक है। और इसको जस्ट मैं डुप्लीकेट कर रहा हूँ। जो डुप्लीकेट कर रहा हूँ उसको आप स्मार्ट ऑब्जेक्ट नहीं रख सकते, नहीं तो ये इफेक्ट वहाँ पे अप्लाई नहीं होगा। तो उसको आप रेस्टराइज लेयर कर दो। तो इसका नाम मैं यहाँ पे रख रहा हूँ सॉफ्ट डिटेल्स, ठीक है। इसको मैं एक बार और डुप्लीकेट कर रहा हूँ और इसका नाम रख रहा हूँ मैं हार्ड डिटेल्स, ठीक है। अब इस दोनों को मैं यहाँ पे ग्रुप कर देता हूँ, तो ये अलग हो गया, ये अलग हो गया, अलग हो गया। नीचे वाले लेयर को मैं ओरिजिनल को फिलहाल बंद कर देता हूँ और इसको मैं सॉफ्ट और हार्ड डिटेल को अलग अलग करता हूँ। सॉफ्ट डिटेल अलग करना बहुत ईजी है। फिल्टर में जाओ और ब्लर में जाओ और गॉसियन ब्लर में जाओ और स्क्रीन पे क्लिक करके आप देख लो कि आपको बहुत ही कम ब्लर, जब आपको सॉफ्टनेस हल्का सा फील होने लगे तो आप इसको ओके कर दो। ये अराउंड 2.8 या 2.5 के आसपास हो जाता है, ठीक है। बेसिकली ऐसा आपका इमेज हो जाएगा। उसके बाद में हार्ड डिटेल के लिए आप जाओ इमेज और उसके बाद में अप्लाई इमेज। अप्लाई इमेज में जाके यहाँ पे आपको सॉफ्ट डिटेल वाला यहाँ पे लेयर सेलेक्ट करना है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो ब्लेंडिंग मोड है, आप नीचे यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे ब्लेंडिंग मोड है, तो वहाँ पे आपको लेना है सबट्रैक्ट वाला ब्लेंडिंग मोड, ठीक है। ये डिटेल आपको यहाँ पे 2 रखना है, है ना, स्केल 2, और ऑफसेट 130 से 128 के बीच में आप इसको रखोगे तो बढ़िया रिजल्ट आपको देगा, ठीक है। आप इसको ओके कर दो तो आपको कुछ इस टाइप से ये इमेज दिखेगी। अब जो आपका जो हार्ड डिटेल है उसका ब्लेंडिंग मोड यहाँ से चेंज करके आप कर दो लीनियर लाइट पे, तो कुछ ये ऐसा आपको दिखेगा। ज़्यादा अंतर पता नहीं चलेगा। अभी देखो पहले वाला जस्ट हम जस्ट मैं आपको दिखाता हूँ, अभी ये है, पहले ये था, ज़्यादा कुछ ज़्यादा अंतर है नहीं। अब यहाँ पे अंतर दिखना स्टार्ट होगा, ठीक है। कैसे, वो जस्ट मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ।
इस वाले इमेज के अंदर चले जाओ और उसके बाद में यहाँ पे एक जो आपके पास सॉफ्ट डिटेल वाली इमेज है उसको डुप्लीकेट करो, उसका नाम रख दो आप इफेक्ट, जो भी आप नाम रखना चाहो, बेसिकली यही मेन इफेक्ट होने वाला है। उसके बाद में आप जाओ यहाँ पे ब्रश, मिक्सर ब्रश, ठीक है। यहाँ पे जो आपको लेना है, सबसे पहले आपको क्लीन ब्रश करना है, जो पहले जो भी इफेक्ट थे ये सबको यहाँ पे रीसेट करना है। यहाँ पे दो चेक है, उसमें से आपको इस चेक को हटाना है, इस चेक पे रखना है, ठीक है। और फिर से आपको क्लीन ब्रश करके आपको इस चेक पे रखना है, ठीक। का वेट है, वेट आप अपने इमेज के हिसाब से चेंज कर सकते हो। मैं फिलहाल इसको रख रहा हूँ फोर्टी। लोड मतलब आप रखो अराउंड ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के आसपास में यहाँ पे लोड रखो। और इसका जो बाकी सारी चीज़ें जो मिक्स है, मिक्स थर्टी परसेंट ठीक है, फ्लो ट्वेंटी परसेंट ठीक है, और लास्ट वाला जो ऑप्शन है सैंपल और लेयर, उस यहाँ से आपको टिक को हटा देना है। उसके बाद में जस्ट आप नॉर्मली जो ब्रश करते हो वो ब्रश आपको यहाँ पे करना है। तो ब्रश का साइज आप अपने हिसाब से आप बड़ा छोटा कर सकते हो। और उसके बाद जस्ट आप यहाँ पे पेंट करना स्टार्ट करो। जैसे आप पेंट करना स्टार्ट करोगे आपको इफेक्ट दिखना यहाँ पे शुरू हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो इफेक्ट यहाँ पे दिख रहा है। अगर मैं इस लेयर को बंद कर दूँ, पहले ये था अभी ये है। जस्ट आपको अपने हिसाब से इसको पेंट करना है इफेक्ट वाले लेयर पे। और ब्रश का साइज छोटा बड़ा आप अपने हिसाब से करो, जहाँ जिस टाइप का एरिया है वैसा साइज आप यहाँ पे करो। और हर एक एरिया को आपको अच्छे से करना है, जहाँ जहाँ आपको लगे कि मुझे स्मूथनेस चाहिए तो वहाँ वहाँ आप इसको अच्छे से कर सकते हो। जैसे मुझे यहाँ लग रहा है मुझे चाहिए तो जस्ट मैं वहाँ पे इसको पेंट कर रहा हूँ, है ना। और कहाँ कहाँ चाहिए आप देख लो, आपको कहाँ कहाँ ये चाहिए, और जहाँ जहाँ भी चाहिए आप उसको पेंट करते जाओ, ठीक है। जैसे मुझे यहाँ भी चाहिए, जस्ट मैं उसको पेंट कर रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा हूँ। कभी कभी क्या होगा कि इतने अच्छे से अप्लाई नहीं होगा, तो आपको यहाँ पे दो चीज़ छेड़ना है। फर्स्ट जिसका वेट है और सेकंड लोड है। लोड को कम रखो, वेट को बढ़ा के देखो क्या वो सही हो रहा है, और जिस सेटिंग पे आपका सही हो इमेज के हिसाब से उस सेटिंग पे आप उसको लॉक कर दो। अब इसको लेयर के साइज में बिगर कर रहा हूँ और यहाँ पे भी मैं इसको अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। जितना ज़्यादा इसका वेट और लोड करोगे वैसा आपको इफेक्ट यहाँ पे दिखेगा सिंपली, है ना। तो ये कुछ ऐसा हमें यहाँ पे अभी दिख रहा है। तो जस्ट मैं इसको, ये पहले था ओरिजिनल, ये अभी है, कुछ ये ऐसा हमें यहाँ पे दिख रहा है, है ना। और आप इसको डिटेल में जा सकते हो, जहाँ जहाँ आपको लगे कि हाँ मुझे इस जगह पे स्मूथ करना है, जस्ट आप उसको वहाँ पे स्मूथ करते जाओ, है ना। ये जस्ट मैं यहाँ पे स्मूथ कर रहा हूँ, सिंपली इसको मैं स्मूथ कर रहा हूँ, है ना। जहाँ जहाँ आपको लगे कि हाँ मुझे यहाँ पे स्मूथ लग रहा है करना चाहिए, आप करते जाओ सिंपली। जब ये स्मूथ हो जाए तो थोड़ा सा इसके अंदर डिटेल और डालो। उसके लिए हमें क्या करना है, उसके लिए सिंपली हम क्या करेंगे, जो हमारे पास में, जिसके लिए मैं इसको कर लेता हूँ ग्रुप को कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट, तो अपने पास में स्मार्ट ऑब्जेक्ट में आ गया। इसको मैंने किया डुप्लीकेट, डुप्लीकेट करने के बाद मैं मैं जाता हूँ filter, other, high pass. High pass में लेता हूँ अराउंड 1.5 या 1.67 के आसपास, और उसके बाद में मैं इसका इस लेयर मोड का उसको मैं चेंज कर देता हूँ लीनियर लाइट, है ना। तो ये बहुत ज़्यादा डिटेल आ गया, तो जस्ट आप इसकी ऑपेसिटी यहाँ पे डाउन कर दो। जहाँ पे आपको लगे कि हाँ ये डिटेल मेरे लिए परफेक्ट है, उसको जस्ट आप वहाँ पे ओके कर दो, ठीक है। मुझे लग रहा है ये डिटेल मेरे लिए सही है तो मैंने इसको ओके कर दिया। अब मैं इन दोनों कर देता हूँ ग्रुप। तो पहले ये था, अभी ये है। आप डिटेल में देखो, पहले ये था ओरिजिनल इमेज कैमरे से निकला हुआ, और ये हमने इसको इस टाइप से हमने बनाया है। अब जब आप इस पर कलर ग्रेड कर दोगे तो ये काफ़ी अच्छा लगेगा। तो कलर ग्रेड करने के लिए मैं सीधा लुकअप का यूज़ कर रहा हूँ, कलर लुकअप का यूज़ कर रहा हूँ, और इसमें मैं जस्ट कोई सा भी कलर ग्रेड कर दूंगा तो अपने आप ये पोस्टर वाले लुक में ये आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो ये ऑटोमेटिकली ये वो लुक में आता हुआ आपको दिख रहा है, है ना। जैसे ये मुझे यहाँ पे ठीक लग रहा है। उसके बाद में और भी आपको कलर करेक्शन करना है और कलर बढ़ाना है, जो भी आपको करना है आप यहाँ पे उस पर कर सकते हो चेंजेस, जो भी आपको करना है, ठीक है। और कलर बैलेंस डालना है तो आप इसके अंदर कलर बैलेंस भी डाल सकते हो, जो भी आपको चाहिए, है ना। ये मुझे लग रहा है कि इस टाइप से मुझे ये ठीक लग रहा है, ठीक है। और ये जब इसको डिटेल में देखोगे तो काफ़ी ये कूल लगता है। ये वाला इफेक्ट क्रिएट करने के लिए फोटोशॉप में हज़ारों तरीके हैं, लेकिन मुझे ये वाला सबसे सही लगता है। मैं अपने जो भी पोस्टर बनाता हूँ मैं यही इफेक्ट डालता हूँ, इसी टाइप से डालता हूँ। तो अब आपने भी ये इफेक्ट डालना सीख लिया, ठीक है। अगर आप फोटोशॉप में नए नए हो और आपको फोटोशॉप नहीं पता तो मैंने एक कोर्स बनाया है जो सिर्फ थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है, तीन सौ रुपये का है, जिस कोर्स में मैंने फोटोशॉप के बारे में सब कुछ बताया, जितना वो पता होना चाहिए सब कुछ बताया है। वो मेरी वेबसाइट पे जाके आप परचेज कर सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के नीचे लिंक है, वहां पे जाके आप क्लिक करके वो कोर्स आप बाय कर सकते हो, ठीक है। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। हाय, मेरा नाम Rajeev Mehta है और मैं पिछले पंद्रह सालों से एज ए कंटेंट क्रिएटर या एज ए ग्राफिक डिजाइनर काम कर रहा हूं। और इन पंद्रह सालों में मैंने इंडिया के टॉप ब्रांड्स के लिए काम किए हैं और अभी भी मैं कर रहा हूं। फोटोशॉप एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू आप कुछ भी क्रिएट कर सकते हो, जो भी आप इमेजिन कर सकते हो वो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। इतना पावरफुल है अडोब फोटोशॉप। तो मेरे इस कोर्स में हम लोग फोटोशॉप को बहुत ही क्रिएटिव तरीके से सीखेंगे और वो सारे टूल्स सीखेंगे जिसकी आज के डेट में आपको सबसे ज़्यादा जरूरत है। चाहे आप ग्राफिक डिजाइनर हो या फिर आप फोटोग्राफर हो या फिर आप यूट्यूबर हो, हर किसी को फोटोशॉप आज के डेट में आना चाहिए। तो इस कोर्स में मैंने 16 मास्टर क्लास क्रिएट की है जिसके थ्रू आप फोटोशॉप को बहुत ही क्रिएटिव तरीके से आप उसको सीख सकते हो और बहुत ईजी तरीके से आपके दिमाग में सारी चीजें सेट हो जाएगी। हर एक टूल कैसे वर्क करता है और रियल लाइफ में उस टूल को हम कैसे यूज करते हैं, उस टूल को यूज करके हम एक अच्छा डिजिटल कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं, हम इंप्रेसिव या फिर इंपैक्टफुल डिजिटल कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं। तो ये कोर्स मेरी वेबसाइट पे है जहां से आप इसको इनरोल कर सकते हो।